ले जाइएगा। माफ फरमाइएगा।
मेरा सितार तैयार हो गया?
जी हाँ।
Suraiya का जन्म 15 जून उन्नीस सौ उनतीस को पंजाब में हुआ था। उनका परिवार जल्दी ही मुंबई आ गया और यहीं से उनकी फिल्मी यात्रा की शुरुआत हुई। Suraiya को बचपन से ही संगीत और अभिनय में रुचि थी और 12 साल की उम्र में उन्हें अपनी पहली फिल्म ताजमहल में एक बाल कलाकार के रूप में काम करने का मौका मिला। Suraiya की आवाज में एक ऐसा जादू था जो सुनने वालों के दिलों को छू लेता था। उन्होंने अपनी गायकी की शुरुआत हमारी बात से की, जिसमें उनकी आवाज का जादू पहली बार दर्शकों ने महसूस किया। इसके बाद तो वो एक के बाद एक हिट गाने देने लगी। 1940 और 50 के दशक में Suraiya का नाम हर जगह छाया हुआ था। उनकी प्रमुख फिल्मों में Anmol Ghadi, Pyar Ki Jeet, बड़ी बहन और दिल्लगी शामिल हैं। इन फिल्मों में उन्होंने न सिर्फ अभिनय किया बल्कि अपने गानों से भी लोगों का दिल जीत लिया। Suraiya और देव आनंद की जोड़ी उस दौर की सबसे चर्चित जोड़ियों में से एक थी। दोनों की फिल्मों जैसे विद्याजीत और शायर ने बॉक्स ऑफिस पर खूब धूम मचाई। लेकिन Suraiya की जिंदगी में एक दर्दनाक मोड़ भी आया। देव आनंद के साथ उनके रिश्ते को उनके परिवार की मंजूरी नहीं मिली और इसी वजह से Suraiya ने आजीवन शादी नहीं की। उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा था, देव मेरा पहला और आखिरी प्यार था। Suraiya ने आखिरी फिल्म रुस्तम सोहराब में काम किया और फिर उन्होंने सिनेमा से दूरी बना ली। उनका जीवन एकांत में बीता, लेकिन उनकी आवाज़ और अदाकारी की गूंज आज भी सिनेमा।